नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में up police 24 august 2024 shift second की आंसर की देखेंगे। आप लोग इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए और लास्ट में आप लोग अपना स्कोर बताइए कि डेढ़ सौ प्रश्नों में आपका कितना स्कोर सही हुआ है। इस वीडियो में दोस्तों केवल प्रश्न और उत्तर को देखते हुए चलेंगे, इसका डिटेल्ड वीडियो आपको बाद में दिया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों, यदि ए बी सी का कोड जेड वाई एक्स है तो डी ई एफ का कोड क्या है? तो इसका कोड होगा दोस्तों W V U, W V U. B option आपका राइट हो जाएगा। असमान संख्या युग्म ज्ञात कीजिए, इसमें आपका बी ऑप्शन राइट है दो बटा चार आठ बटा सोलह, दो बटा चार आठ बटा सोलह। नेक्स्ट है, एक समतल प्लेन एक नियमित चतुष्फलक का इस तरह से प्रतिच्छेदन करता है कि प्रतिच्छेद एक समबाहु त्रिभुज बनाता है, ऐसे कितने समतल ऐसा कर सकते हैं? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है चार। चार मित्र एक पंक्ति में बैठे हैं, सैम टॉम के दाईं ओर है, एमी टॉम के बाईं ओर है, लेकिन उसके बगल में नहीं है। रिक एमी और टॉम के बीच में है, के बीच है, सबसे दाएं कौन बैठा है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है सैम। नेक्स्ट है, अरुण ने आठ सौ रुपये में एक साइकिल खरीदी और फिर उसे नौ सौ बीस रुपये में बेच दिया, उसका लाभ प्रतिशत क्या है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों पंद्रह, पंद्रह आपका राइट आंसर हो जाएगा। विषम को चुनिए, यहाँ पर विषम को चुनना है छह नंबर के प्रश्न में, तीन पाँच सात नौ ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा नौ। नेक्स्ट है, एक आकृति दी गई है, आपको यह पहचानना है कि इस आकृति को बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस टुकड़े की आवश्यकता नहीं होती। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, विषम को ज्ञात कीजिए, इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। दी गई श्रृंखला से यक्स ज्ञात कीजिए। नौ नंबर का प्रश्न है, चौंसठ सत्तावन पचास एक्स छत्तीस। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है फोर्टी थ्री। श्रृंखला में अगली संख्या ज्ञात कीजिए, दो सौ अस्सी, दो सौ पचहत्तर, दो सौ पैंसठ, दो सौ पैंतालीस। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा दो सौ पाँच। नेक्स्ट है, दिए गए विकल्पों में से विषम को ज्ञात कीजिए, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा मिल्क शेक। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए विकल्पों में से उपर्युक्त श्रृंखला में अगली आकृति ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा वी. श्रृंखला में अगली आकृति को ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों डी ऑप्शन। नेक्स्ट है, श्रृंखला में से विषम को ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, श्रृंखला यहाँ पर है B four D sixteen F thirty eight S sixty four J hundred. तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा एफ थर्टी एट। आकृति में त्रिभुजों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर कुल 18 त्रिभुज हैं इसमें। सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक तस्वीर में एक आदमी की ओर इशारा करते हुए आशा ने कहा, उसकी माँ की इकलौती बेटी मेरी माँ है। आशा उस आदमी से किस प्रकार संबंधित है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा भांजी। निम्नलिखित में से विषम को चुनिए। यहाँ पर आपका 63 राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक पासे की निम्नलिखित स्थितियों का अध्ययन कीजिए और निर्धारित कीजिए कि तीन बिंदुओं वाले पासे के फेस के विपरीत वाले पासे के फेस पर कितने बिंदु हैं। तो यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाएगा पाँच। एक लड़की की ओर इशारा करते हुए विनोद ने कहा, वह मेरे पिता की इकलौती बहन की बेटी है। विनोद उस लड़की से किस प्रकार संबंधित है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा कजिन। यहाँ पर दोस्तों गद्यांश दिया गया है, गद्यांश पर आधारित यहाँ पर प्रश्न देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सूक्ति है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है, जिस पुरुष की दृष्टि सदा नीची रहती है उसका सिर कभी ऊपर ना होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस शब्द का अर्थ कोमल है? यहाँ पर मृदुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्रस्तुत गद्यांश का उचित शीर्षक है। इसका उचित शीर्षक है दोस्तों आत्मनिर्भरता। हम अपने जीवन के फैसले लेने में कैसे आत्मनिर्भर बन सकते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा अपने विचार और निर्णय की स्वतंत्रता को बनाए रखकर। व्यवहार की मृदुलता नम्र और उच्चाशय बनाती है। सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। कबीर की उलट बांसियों में कौन सा रस प्रमुख है? तो यहाँ पर अद्भुत रस है। निम्नलिखित में से सही लोकोक्ति का चयन कीजिए। न नौ मन तेल होगा न राधा नाचेगी। ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा समरूपी भिन्नार्थक है?
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा अवधि अवधि। चरण कमल में कौन सा समास है? इसमें आपका कर्मधारय समास है। सरोज शब्द का पर्यायवाची शब्द का चयन कीजिए। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अरविंद। अस्थिर विचार वाला व्यक्ति कुछ भी नहीं कर पाता के भाव को अभिव्यक्त करने वाली सही कहावत कौन सी है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दुविधा में दोनों गए, माया मिली ना राम। बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। सही अर्थ वाला शब्द युग्म कौन सा है? यहाँ पर आपका राइट आंसर है आकर आकार खान आकृति। मनोबल में कौन सी संधि है? इसमें विसर्ग संधि है, इसे आप लोग मिला लीजिए। नेक्स्ट है, विग्रह की दृष्टि से दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प अनुचित है? यहाँ पर देश पर निकाला, यह अनुचित है। हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी है? राइट आंसर दोस्तों बावन। घ का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो इसका उच्चारण स्थान है कंठ। घुड़दौड़ किस समास का उदाहरण है? या दोस्तों तत्पुरुष समास का उदाहरण है। अंधा युग किसकी कृति है? यह धर्मवीर भारती की कृति है। शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। आतंकवादियों को रिहा करना मूर्खता होगी, सी ऑप्शन आपका शुद्ध है। नेक्स्ट है, प्रेम में भगवान रचना के लिए जैनेन्द्र को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? राइट आंसर है भारत सरकार शिक्षा मंत्रालय पुरस्कार। हिंदी की ठा ध्वनि है, तो यह दोस्तों मूर्धन्य है। पर्यायवाची समूह का कौन सा युग्म सही नहीं है? तो यहाँ पर समुद्र आदित्य, यह आपका सही नहीं है। सोरठा छंद की विषम पंक्तियों में कितनी मात्राएं होती हैं? तो यहाँ पर कुल ग्यारह मात्राएं होती हैं। के लिए किस कारक का चिन्ह है? या दोस्तों संप्रदान कारक का चिन्ह है। इंद्रिय का विशेषण शब्द है, इसका विशेषण इंद्रिय है, ए ऑप्शन। अनुरूप में कौन सा समास है? इसमें अव्ययी भाव समास है। नेक्स्ट है, लोकायतन कृति के लिए सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार किसे दिया गया था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सुमित्रा नंदन पंत। निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? यहाँ पर आभार पुल्लिंग शब्द है। पशु पाशु पण का क्रमशः सही अर्थ प्रकट करने वाला शब्द युग्म है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है जानवर रेत मूल्य, डी ऑप्शन। आ उपसर्ग से बना शब्द है। राइट आंसर है दोस्तों अथाह। अमीय का पर्यायवाची शब्द है। अमी का पर्यायवाची सुधा होता है। कौन सा स्वर संधि का उदाहरण है? तो यहाँ पर पवन स्वर संधि का उदाहरण है। नेक्स्ट है, गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा गीदड़ी, डी ऑप्शन।
जो क्रिया अभी हो रही हो उसे कहते हैं अपूर्ण वर्तमान। निम्न वाक्यों में से किस वाक्य में आसन्न भूत है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मोहित स्कूल पहुंच चुका है। नेक्स्ट है, निम्न वाक्यों में से समुच्चय बोधक अव्यय किस वाक्य में है? तो यहाँ पर सीता और गीता पढ़ती है, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। कंजूसी से धन व्यय करने वाला के लिए एक शब्द कृपण होता है, कृपण आपका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। निम्नलिखित में से किसका अर्थ है कि के एच की सास है? देखिए दोस्तों, इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा A option, H eight I two J three K five L, A option आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, यदि 987 को 123, 741 को 369 के रूप में कोडित किया जाता है तो 269 को किस प्रकार कोडित किया जाएगा? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा 841। यदि एक ट्रेन एक खंभे को 15 सेकंड में पार करती है तो 90 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से यात्रा करने वाली इस ट्रेन को 600 मीटर लंबे पुल को पार करने में कितना समय लगेगा? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा उनतालीस सेकंड। नेक्स्ट है, यस वी का देवर है, पी एस और टी का पिता है, टी एम का पिता है, वी आर की बहू है, पी वी से किस प्रकार संबंधित है? तो यहाँ पर ससुर आपका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट है, नमिता प्रिया से लंबी है लेकिन माधुरी जितनी लंबी नहीं है, रीना नमिता से लंबी नहीं है लेकिन सबसे छोटी भी नहीं है, उनमें से तीसरा सबसे लंबा कौन है? तो यहाँ पर डी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा रीना। अनुक्रम 1 2 6 24 120 में अगली संख्या क्या होगी? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा 720। श्रृंखला 6 24 60 120 में अगली संख्या ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा 210। असमान पद ज्ञात कीजिए, पी उनचास टी फोर जेड चौंसठ के नाइन। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा के नाइन। सादृश्य पूरा कीजिए, ऑक्सीजन जलाना बुझाना कार्बन डाइऑक्साइड, CO2 आपका कार्बन डाइऑक्साइड, यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, जब आप अंग्रेजी वर्णमाला को पिछड़े क्रम में लिखते हैं तो दाएं से छठे अक्षर के बाएं से तेरहवां अक्षर कौन सा है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन एस। एस आपका राइट आंसर हो जाएगा। यदि किसी महीने की पाँच तारीख को गुरुवार पड़ेगा तो उस महीने की बीस तारीख के तीन दिन बाद कौन सा दिन आएगा? यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सोमवार। छह लड़कियां X Y Z S P और क्यू एक वृत्ताकार मेज के चारों ओर बैठी हैं। उन सभी का मुंह वृत्त के केंद्र की ओर है। पी वाई और एस के बीच में नहीं बैठी है, लेकिन समूह से कोई अन्य बैठी है। पी और क्यू एक दूसरे के विपरीत है। जेड एस के बाएं और पी के दाएं है। पी के बाएं कौन है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा एक्स, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। यदि कोई पक्षी पूर्व से पश्चिम की ओर उड़ता है तो वह किस दिशा में उड़ रहा है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा पश्चिम, पश्चिमी दिशा में। श्रृंखला दो पाँच दस सत्रह को पूरा कीजिए। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा अट्ठाईस। सत्ताईस वस्तुओं का क्रय मूल्य यक्स वस्तु के विक्रय मूल्य के समान है। यदि लाभ पैंतीस प्रतिशत है तो यक्स का मान क्या है? यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बीस। बीस आपका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। एक आदमी उत्तर की ओर पंद्रह किलोमीटर जाता है, फिर पूर्व की ओर मुड़ता है और पंद्रह किलोमीटर की दूरी तय करता है और बाईं ओर मुड़ता है, फिर पंद्रह किलोमीटर के बाद वह दाईं ओर मुड़ता है और गंतव्य तक पहुंचने के लिए पंद्रह किलोमीटर की दूरी तय करता है। वह अपने प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूर और किस दिशा में है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा तीस रूट दो किलोमीटर उत्तर पूर्व। राज्य बी में उन गांवों की संख्या जहां 2014 में विद्युतीकरण किया गया था, राज्य डी के गांवों की संख्या का कितना प्रतिशत है जहां 2012 में विद्युतीकरण किया गया था? यहाँ पर 80 प्रतिशत आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, यदि डब्ल्यू एक्स और वाई की माँ है तथा जेड एक्स का पति है तो जेड के लिए डब्ल्यू क्या है? यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सास। वह संख्या ज्ञात कीजिए जिसे पंद्रह अनुपात उन्नीस के अनुपात के पदों से घटाया जाना चाहिए ताकि इसे तीन अनुपात चार के बराबर बनाया जा सके। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा तीन। मीता की आय सीता की आय से 125 प्रतिशत अधिक है तो सीता की आय मीता की आय से कितने प्रतिशत कम है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा पचपन दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत।
जब हम लंबी विभाजन विधि से दो संख्याओं के महत्तम समापवर्तक की गणना करते हैं तो अंतिम विभाजक दो होता है और क्रमिक भागफल पहले से अंतिम तक क्रमशः दो, चार और दो होते हैं। इन दो संख्याओं को ज्ञात कीजिए, इन दो संख्याओं को ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा अट्ठारह और चालीस। दो रेलगाड़ियां विपरीत दिशा में उनतीस किलोमीटर प्रति घंटा और 25 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही हैं। तेज गति वाली रेलगाड़ी धीमी गति की रेलगाड़ी में सवार एक व्यक्ति को 6 सेकंड में पार करती है। तेज गति वाली रेलगाड़ी की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा नब्बे मीटर। ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। तिरपन हजार दो सौ चालीस रुपये की राशि तीन वर्षों में दस प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा की जाती है, तो मूल राशि क्या है? यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा चालीस हजार रुपये। कुछ कृषि श्रमिकों की औसत मासिक आय यस है और अन्य श्रमिकों की टी है। यदि कृषि श्रमिकों की संख्या अन्य श्रमिकों की तुलना में ग्यारह गुना है तो सभी श्रमिकों की औसत मासिक आय कितनी है? यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, ग्यारह यस प्लस टी बटा बारह। एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, पचहत्तर प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मत डाले, जिनमें से दो प्रतिशत मत अवैध पाए गए। एक उम्मीदवार को नौ हज़ार दो सौ इकसठ वोट मिलते हैं, जो कुल वैध वोटों का पचहत्तर प्रतिशत है, तो नामांकित मतदाताओं की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सोलह हज़ार आठ सौ। नेक्स्ट है, 250 मीटर की दूरी से एक पुलिसकर्मी द्वारा एक चोर को देखा जाता है। 250 मीटर की दूरी से एक पुलिसकर्मी द्वारा एक चोर को देखा जाता है। जब पुलिसकर्मी पीछा करने लगता है तो चोर भी भागने लगता है। यदि चोर की गति 16 किलोमीटर प्रति घंटा हो और पुलिसकर्मी की गति 20 किलोमीटर प्रति घंटा हो तो चोर के पकड़े जाने से पहले वह कितनी दूर तक भागा होगा? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा 1000 मीटर। नेक्स्ट है, एक क्रिकेटर की चौंसठ पारियों में रनों का एक निश्चित औसत था। अपनी पैंसठवीं पारी में वह अपनी ओर से बिना किसी स्कोर के आउट हो गया, इससे उसका औसत दो रन कम हो जाता है, तो उसके रनों का नया औसत क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा 128। आप लोग सभी प्रश्नों को अच्छे से मिलाते हुए चलिए।
और इसका डिटेल्ड वीडियो आपको बाद में दिया जाएगा, अभी केवल प्रश्न और उत्तर आप लोग देखते हुए चलिए। दो वर्ष बाद चक्रवृद्धि ब्याज की दस प्रतिशत दर पर चार हज़ार आठ सौ चालीस रुपये हो जाने वाली मूल राशि क्या होगी? दो वर्ष बाद चक्रवृद्धि ब्याज की दस प्रतिशत दर पर चार हज़ार आठ सौ चालीस रुपये हो जाने वाली मूल राशि क्या होगी? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा चार हज़ार रुपये। यक्स और वाई एक कार्य को क्रमशः बारह दिनों और अठारह दिनों में पूरा कर सकते हैं। उन्होंने एक साथ कार्य करना शुरू किया, लेकिन चार दिनों के बाद वाई को छोड़ना पड़ा और यक्स ने अकेले शेष कार्य पूरा किया। तो पूरा कार्य कितने दिनों में पूरा हुआ था? यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा अट्ठाईस बटा तीन दिन। एक ठेकेदार चालीस दिनों में एक सुरंग बनाने के कार्य का जिम्मा लेता है और 25 पुरुषों को नियोजित करता है। 24 दिनों के बाद वह पाता है कि केवल एक तिहाई सड़क ही बनी है, तो उसे कितने अतिरिक्त पुरुषों को नियुक्त करना चाहिए ताकि वह चार दिन पहले काम पूरा करने में सक्षम हो? यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा पचहत्तर पुरुष। नेक्स्ट है, एक व्यापारी एक वस्तु को खुदरा विक्रेता को 20 प्रतिशत छूट पर बेचता है, लेकिन डिलीवरी और पैकेजिंग के लिए रियायती मूल्य पर 10 प्रतिशत शुल्क लेता है। खुदरा विक्रेता इसे चार हजार बानवे रुपये अधिक में बेचता है, जिससे 25 प्रतिशत का लाभ अर्जित होता है। तो व्यापारी ने वस्तु को किस कीमत पर अंकित किया था? यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा अठारह हजार छह सौ रुपये। नेक्स्ट है, एक व्यक्ति ने एक वस्तु को 20 प्रतिशत की हानि पर बेचा, यदि वह इसे बारह सौ रुपये अधिक में बेच सकता तो उसे पाँच प्रतिशत का लाभ होगा। वस्तु का क्रय मूल्य क्या है? यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा अड़तालीस सौ रुपये। नेक्स्ट है, दो की घात दो गुणे तीन की घात पाँच गुणे पाँच की घात तीन और दो की घात चार गुणे तीन की घात दो गुणे पाँच का महत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, दो की घात दो गुणे तीन की घात दो गुणे पाँच। नब्बे एक सौ अट्ठाईस एक सौ चौवालीस का लघुत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सत्तावन सौ साठ। नेक्स्ट है, दो व्यक्तियों की संपूर्ण वेतन लब्धियाँ बराबर हैं, लेकिन उनमें से एक को अपने मूल वेतन का पैंसठ प्रतिशत भत्तों के रूप में मिलता है, जबकि दूसरे को अपने मूल वेतन का अस्सी प्रतिशत भत्तों के रूप में मिलता है। तो पहले व्यक्ति के मूल वेतन का दूसरे व्यक्ति के मूल वेतन से क्या अनुपात है? यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सोलह अनुपात तेरह, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा।
एक व्यापारी अंकित मूल्य पर 20% की छूट देता है, उसे अभी भी क्रय मूल्य पर 44% का लाभ होता है। यदि वह अंकित मूल्य पर बेचता है तो लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। यहाँ पर 80% आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक गांव के व्यापार मेले में एक आदमी पाँच हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये की कुल राशि में एक घोड़ा और एक ऊंट खरीदता है। उसने घोड़े को 25% के लाभ पर और ऊंट को 20% की हानि पर बेच दिया। यदि वह दोनों जानवरों को समान मूल्य पर बेचता तो सस्ते जानवर का क्रय मूल्य कितना था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा दो हज़ार रुपये। दुनिया भर में आपदा जोखिम में कमी के लिए दिशा निर्देश और सहायता प्रदान करने के लिए कौन सा संगठन जिम्मेदार है? यहाँ पर राइट आंसर है U N D R R. Next है, एन एरा ऑफ डार्कनेस पुस्तक किसने लिखी है? राइट आंसर है शशि थरूर ने लिखी है। नेक्स्ट है, जी ट्वेंटी देशों में जी अक्षर का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ है ग्रुप। क्षेत्र कार्य आधारित अनुसंधान को इस प्रकार वर्गीकृत किया गया है। यहाँ पर जीवन संबंधी आपका राइट आंसर है। पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर अब्दुल कलाम की पी यू आर ए योजना संदर्भित करती है। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ग्रामीण क्षेत्रों में शहरी सुविधाएं उपलब्ध कराना। नेक्स्ट है, बाजरा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य, बाजरा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? राइट आंसर है दोस्तों राजस्थान। नरौरा परमाणु विद्युत संयंत्र उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो देखिए दोस्तों यह बुलंदशहर में स्थित है। यूनाइटेड किंगडम की आधिकारिक मुद्रा क्या है? यूनाइटेड किंगडम की आधिकारिक मुद्रा क्या है? राइट आंसर है pound sterling. Green house gas क्या है? गैस जो अवरक्त विकिरण उत्सर्जित और अवशोषित करती है। नेक्स्ट है, प्रत्येक पंजीकृत आपूर्तिकर्ता को दी गई पहचान संख्या G S T I N है। ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, साइबर सुरक्षित भारत पहल किस वर्ष शुरू की गई? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा 2018 में। किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस के रूप में मान्यता प्राप्त है? यहाँ पर आपका राइट आंसर है 21 सितंबर। भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी? राइट आंसर है इंदिरा गांधी।
निम्न में से कौन सा भारत में सबसे बड़ा खाद्य का उत्पादक है? खाद्य का उत्पादक है। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा Indian farmers fertiliser cooperative limited. C option आपका राइट आंसर हो जाएगा। मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों 28 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे। भारत में कैशलेस अर्थव्यवस्था को भारत सरकार की पहल के साथ बढ़ाया गया। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है डिजिटल इंडिया। यहाँ पर डिजिटल इंडिया आपका राइट आंसर है। किस प्राचीन भारतीय ग्रंथ को आयुर्वेद का विज्ञान के नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है चरक संहिता। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में पंचायतों की स्थापना का प्रावधान है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है अनुच्छेद दो नेक्स्ट है, किस दिन को विश्व मौसम विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है? यहाँ पर आपका राइट आंसर है तेईस मार्च। नेक्स्ट है, एस एसी कोड में अंक होते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें छह अंक होते हैं। भारत के लौह पुरुष के रूप में किसे जाना जाता था? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को लौह पुरुष के रूप में जाना जाता था। सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत ने ब्रिटिश शासन से किस वर्ष में स्वतंत्रता प्राप्त की थी? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ सैंतालीस। उन्नीस सौ सत्तानवे में अपनाई गई किस अंतर्राष्ट्रीय संधि का उद्देश्य रासायनिक हथियारों के उत्पादन, भंडारण और प्रयोग को समाप्त करना है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा रासायनिक हथियार सम्मेलन। ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। जम्मू और कश्मीर में वार अगेंस्ट वेस्ट के लिए राजदूत के रूप में सितंबर 2023 में किसे नामित किया गया था? राइट आंसर है कैप्टन बाना सिंह। नेक्स्ट है, कोशिका में राइबोसोम का मुख्य कार्य क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रोटीन संश्लेषण। मैंग्रोव वितरण मुख्य रूप से अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के लिए के निम्नलिखित भागों में से किसमें पाया जाता है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा उत्तरी अंडमान। सी ऑप्शन राइट हो जाएगा उत्तरी अंडमान। एन ओ ए ए का मतलब है, इसका मतलब है राष्ट्रीय समुद्री और वायुमंडलीय संचालन। ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा भारतीय राज्य चाय का प्रमुख उत्पादक है? राइट आंसर है असम।
संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की भूमिका क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखना। अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखना। भारत में किस अधिनियम ने गैर कानूनी और आतंकवादी गतिविधियों से निपटने के लिए रूपरेखा प्रदान की? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा यूएपीए। ज्यामिति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? राइट आंसर है यूक्लिड। नेक्स्ट है, सोशल मीडिया संचार में एनालिटिक्स टूल्स का उपयोग करने का प्राथमिक लाभ क्या है? यहाँ पर आपका राइट आंसर है प्रदर्शन को मापना। वह धन है जो वैध तरीकों से अर्जित किया जाता है और इसका हिसाब किताब रखा जाता है, जिसके लिए आयकर या अन्य कर का भुगतान किया जाता है। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सफेद धन। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कौन सा शब्द यह दर्शाता है कि भारत किसी भी बाहरी नियंत्रण से मुक्त है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, बी ऑप्शन। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा पठार अरावली और विंध्य क्षेत्र के बीच है, स्थित है? राइट आंसर है दोस्तों मालवा का पठार। सोशल मीडिया में कंटेंट क्यूरेशन शब्द का क्या अर्थ है? इसका अर्थ है अन्य स्रोतों से प्रासंगिक कंटेंट का चयन, आयोजन और साझाकरण। पेनिसिलिन की खोज किसने, पेनिसिलिन की खोज जिसने चिकित्सा में क्रांति ला दी का श्रेय इन्हें दिया जाता है, किसे दिया जाता है? तो राइट आंसर है दोस्तों अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। भारत रूस वार्षिक शिखर सम्मेलन का क्या महत्व है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों रणनीतिक साझेदारी और अच्छा सहयोग को मजबूत करना। नेक्स्ट है, संबंधित शब्द ज्ञात कीजिए। अभाज्य, भाज्य, विषम, सम। बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित प्रश्न में आपको दिए गए शब्द के साथ चार अन्य शब्द विकल्पों के रूप में दिए गए हैं। उनमें से एक शब्द को दिए गए शब्दों के अक्षरों का उपयोग करके नहीं बनाया जा सकता है, उस शब्द को पहचानिए। मैथमेटिक्स यहाँ पर लिखा गया है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा मैटर, डी ऑप्शन। सादृश्य पूरा कीजिए। कुत्ता, केनल, शेर। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा डेन।
बी ऑप्शन। वह विकल्प ज्ञात कीजिए जो प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा इकसठ की घात दो। P square plus Q square plus two P Q, इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा अठावन सौ सत्तानवे। नेक्स्ट है, श्रृंखला में लुप्त पद ज्ञात कीजिए। यहाँ पर A five B C, A four C E, A three D G, A one F K. तो यहाँ पर लुप्त पद ज्ञात करना है। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ए टू ई आई। दी गई श्रृंखला में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। ग्यारह, पंद्रह, चौबीस, चालीस, पैंसठ। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ एक। डी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एना पंद्रह मीटर दक्षिण की ओर चलती है, फिर दाएं मुड़ती है और बीस मीटर और चलती है। वह अपने शुरुआती बिंदु से कितनी दूरी पर और किस दिशा में है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा पच्चीस मीटर दक्षिण पश्चिम। बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। अनुक्रम में अगला पद ज्ञात कीजिए। A B, A B B, A B B B, A B B B, इसके बाद क्या होगा? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा D option, A B B B B B. D option आपका राइट आंसर हो जाएगा। 141 नंबर का प्रश्न है, उत्तीर्ण होने वाले छात्रों की संख्या के आधार पर दोनों परीक्षाओं के कठिनाई स्तर की तुलना करने के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा दोनों परीक्षाओं का कठिनाई स्तर लगभग समान था। डी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा आरेख भारत, हरियाणा और विश्व के बीच संबंध को सबसे अच्छा दर्शाता है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट है, आकृति का विश्लेषण करके ज्ञात कीजिए कि कितनी लाल वस्तुएं प्लास्टिक नहीं हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा तेईस। ग्राफ का अध्ययन कीजिए और कॉफी के क्षेत्र का कोण ज्ञात कीजिए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका 72 राइट आंसर हो जाएगा बहत्तर। एक निश्चित कोड भाषा में यदि शब्द पार्टनर को O Z Q S M D Q के रूप में कोडित किया जाता है तो उसी भाषा में शब्द सेगमेंट के लिए कोड क्या होगा? यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा R D F L D M S, A option आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, दी गई कोड भाषा का उपयोग करके निम्नलिखित अभिव्यक्ति को सरल बनाइए, जहां प्लस गुणे को दर्शाता है, गुणा माइनस को दर्शाता है, माइनस भाग को दर्शाता है, भाग प्लस को दर्शाता है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा चालीस, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक आदमी की ओर इशारा करते हुए कल्याणी ने कहा, उसका पोता मेरे भाई का इकलौता बेटा है। वह आदमी कल्याणी से किस तरह संबंधित है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा पिता। निम्नलिखित प्रश्न में आपको दिए गए शब्द के साथ चार अन्य शब्द विकल्पों के रूप में दिए गए हैं, उनमें से एक शब्द को दिए गए शब्द के अक्षरों का उपयोग करके नहीं बनाया जा सकता, उस शब्द को पहचानिए। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा B option M A J O R. सीमा पूर्व की ओर आठ किलोमीटर दौड़ी, फिर बाईं ओर मुड़ी और छः किलोमीटर चलने लगी, फिर वह दाहिनी ओर मुड़कर चार किलोमीटर चली, अंत में वह दाईं ओर मुड़ी अट्ठारह किलोमीटर चली और अपने घर पहुंची। प्रारंभिक बिंदु के संदर्भ में उसका घर किस दिशा में स्थित है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा दक्षिण पूर्व दिशा। सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा दक्षिण पूर्व दिशा। यदि प्लस भाग को दर्शाता है, भाग माइनस को दर्शाता है, माइनस गुणे को दर्शाता है, गुणा प्लस को दर्शाता है, तो तीस प्लस दस भागे छः माइनस पाँच गुणे छः का मान क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर माइनस इक्कीस आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो को यहीं पर अब समाप्त करते हैं। आप लोग कमेंट करके बताइए डेढ़ सौ प्रश्नों में आपका कितना स्कोर सही हुआ है। इसका डिटेल्ड वीडियो आपको बाद में दिया जाएगा। इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।